Bigg Boss 16 में आज वीकेंड के वार के संडे एपिसोड में प्रोड्यूसर एकता कपूर और डायरेक्टर दिबाकर बनर्जी जाएंगे Bigg Boss हाउस में, जहां वे सभी कंटेस्टेंट्स के बारी बारी ऑडिशंस लेंगे। ये दोनों प्रियंका और अर्चना को नागिन सिक्स से तेजस्वी प्रकाश का फेमस डायलॉग बोलने को कहेंगी, जहां दिबाकर एक को अच्छी एक्टिंग कहेंगे और दूसरे को ओवर एक्टिंग। फिर ये दोनों Shiv और निमृत को नेवले और नागिन का रोल करने के लिए कहेंगे और ऑडियंस के लिए इनके एक्ट में स्पेशल इफेक्ट्स भी डाले जाएंगे, जहाँ एकता कपूर इन दोनों के एक्ट को देख के खुशी से उछल पड़ेंगी और दिबाकर बनर्जी के साथ अपनी अपकमिंग फिल्म लव सेक्स और धोखा टू के लिए निमृत को साइन भी करेंगी। इसी के साथ नागिन सेवन के लिए वे बाद में एक और कंटेस्टेंट को साइन करेंगी। फिर एकता के घर से जाते ही सलमान मुद्दा उठाते हैं शालीन के कन्फेशन रूम में Bigg Boss से की गई बातों का, जहां वे शालीन से कहते हैं कि फिलहाल इस घर में आपसे ज्यादा वीक कंटेस्टेंट और कोई नहीं है। जहां शालीन अपने आप को डिफेंड करते हुए कहते हैं कि इस घर में कभी न कभी हर कोई गुस्से में फटा है। सलमान कहते हैं लेकिन गुस्से में आपके मुंह से कन्फेशन रूम में जो बातें निकली है वो कुछ अलग ही लेवल की थी। इस घर में आपसे ज्यादा कोई भी इतना प्लॉट लूज नहीं कर रहा है। आज तक आपके जैसा किसी ने भी रिएक्ट नहीं किया है और इसी वजह से मेरे लिए तो आप ही सबसे वीकेस्ट है। शालीन की क्लास लेते ही सलमान अनाउंस करते हैं एविक्शन, जहां इस हफ्ते चारों नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट्स हैं शालीन, टीना, सुम्बुल और SaundaryaSharma. फिर सलमान कहते हैं कि इस बार कौन घर से बेघर होगा इसका फैसला हम आप घर वालों पे छोड़ते हैं, जहां पांचों सेफ कंटेस्टेंट्स को ये तय करना होगा कि इन चारों में से किसे इसी वक्त एविक्ट किया जाए। जहां प्रियंका और Shiv चाहते हैं सौंदर्या को घर भेजना, वहीं स्टैंड लेते हैं शालीन का नाम। अर्चना कहती है शालीन से ज्यादा तो सौंदर्या सबसे अच्छा टास्क करती है घर में और सुम्बुल तो इन सबसे वीक है। जहाँ Shiv अर्चना को समझाते हैं कि यहाँ टास्क की बात नहीं हो रही बल्कि घर में इन्वॉल्वमेंट की, जो प्रियंका और Shiv के हिसाब से शालीन और टीना कहीं ना कहीं सौंदर्या के मुकाबले इस घर में कुछ तो कर रहे हैं। जब Shiv अर्चना को समझा रहा था तब निमृत बार बार Shiv से बात करना चाहती थी, वहीं Shiv निमृत पे भड़कते हैं कि मैं अर्चना से बात कर रहा हूँ, तुझे क्या करना है, झगड़ा करना है क्या, तू गेम खेल रही है इधर। निमृत कहती है मैं तुझसे झगड़ नहीं रही, लेकिन Shiv गुस्से में आके अपना कोट निकाल के फेंकते हैं। जहाँ निमृत सौंदर्या का नाम लेने से मना करती है, वहीं Shiv, प्रियंका और MC Stan के बहुमत से सौंदर्या को उसी वक्त घर से बेघर कर दिया जाता है। जिसके बाद अर्चना की बेस्ट फ्रेंड और शालीन की नई सखी सौंदर्या हो चुकी है एविक्ट। प्लीज कमेंट करके बताइए क्या आप एक्साइटेड है आज के एपिसोड के लिए।